हेलो नमस्कार, मैं Vivek आप सबका एम विद rv परिवार पे स्वागत करता हूं। आज इस वीडियो में विटामिन से बनने वाले सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करने वाले हैं, तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। तो आइए चलते हैं आज के अपने पहले प्रश्न पे। आज का पहला प्रश्न है कि विटामिन की खोज किसने की थी? तो विटामिन की खोज किसने की थी? फंग ने, मैकलन ने, होकाल्ट ने या इनमें से कोई नहीं। तो विटामिन की खोज 1912 ईस्वी में, कब? 1912 ईस्वी में किसने किया था? फंग ने किया था। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका ए जो होगा वह सही जवाब होगा। आपसे पूछा जाएगा कि विटामिन कितने प्रकार के होंगे, तो आप क्या जवाब दोगे? विटामिन दो प्रकार के होंगे। कौन सा? एक होता है जल में घुलनशील विटामिन। कौन सा? जल में घुलनशील विटामिन। जल में घुलनशील विटामिन कौन से होंगे? तो आप कहोगे बी और सी। कौन से? बी और सी। और एक होता है वसा में घुलनशील विटामिन। किसमें? वसा में घुलनशील विटामिन कौन से होंगे? यह होगा कीड़ा, यानी के ई डी ए। कौन कौन से? के E D A. के ई डी ए विटामिन वसा में घुलनशील होंगे और जल में घुलनशील विटामिन कौन होंगे? बी और सी, यानी विटामिन दो प्रकार के होंगे। क्लियर है? चलो अगले प्रश्न पे चलेंगे। अगला प्रश्न क्या कहा गया है? विटामिन ए की ए का रासायनिक नाम क्या है? बायोटिन, थायमिन, रेटिनॉल या इनमें से कोई नहीं। तो विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या होगा? तो यहाँ पे ऑप्शन सी जो है वो बिल्कुल सही जवाब होगा, यानी ऑप्शन सी। क्लियर है? अगले प्रश्न पे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न क्या कहा गया है कि विटामिन, विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होगा? विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होगा? वेरी बेरी, रतौंधी, स्कर्वी या फिर डेंगू, कौन सा रोग होगा? तो यहाँ पर विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? रतौंधी, यानी ऑप्शन आपका जो होगा वह ए बिल्कुल सही जवाब होगा। क्लियर है? चलो चलेंगे अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न क्या कहा गया है? कौन सा विटामिन प्रतिरक्षा प्रदान करता है? कौन सा विटामिन प्रतिरक्षा प्रदान करता है? Vitamin A, vitamin B, vitamin C, E या डी। तो कौन सा विटामिन प्रतिरक्षा प्रदान करता है? तो यहाँ पे आपका ऑप्शन ए जो होगा वह सही जवाब होगा, विटामिन ए प्रतिरक्षा प्रदान करता है। क्लियर है? चलो अगले प्रश्न पे चलेंगे। अगला प्रश्न क्या कहा गया है? विटामिन ए का सर्वोत्तम स्रोत क्या है? विटामिन ए का सर्वोत्तम स्रोत क्या है? आंवला, गाजर, मूली, गेहूं। तो विटामिन ए का सर्वोत्तम स्रोत क्या होगा? तो यहाँ पर ऑप्शन बी सही हो जाएगा, क्या? गाजर। और आंवला, आंवले में कौन सा विटामिन? तो विटामिन सी का जो सर्वोत्तम स्रोत होगा वो क्या होगा? आंवला। विटामिन सी का सर्वोत्तम स्रोत सी यानी आंवला होगा और विटामिन ए का सर्वोत्तम स्रोत क्या होगा? गाजर। ठीक है, अगले प्रश्न पे चलेंगे। अगला प्रश्न है कि विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? विटामिन सी की कमी से कौन रोग होगा? तो विटामिन सी की कमी से रतौंधी, स्कर्वी, वेरी बेरी या नपुंसकता।
तो विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग हो जाएगा? तो यह हो जाता है स्कर्वी रोग। कौन सा? स्कर्वी रोग, यानी ऑप्शन बी जो है एकदम सही जवाब होगा। विटामिन रतौंधी किसी, तो विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग हो जाएगा? विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग हो जाता है। बेरी बेरी, तो यह विटामिन बी की कमी से, किससे? विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी रोग। और नपुंसकता रोग यह विटामिन ई की कमी से, किस? विटामिन ई की कमी से नपुंसकता रोग हो जाता है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन बी जो होगा बिल्कुल सही जवाब होगा। अगले प्रश्न में बढ़ेंगे। अगला प्रश्न क्या कहा गया है? अगला प्रश्न है कि विटामिन सी को और किस नाम से जाना जाता है, यानी विटामिन सी का अन्य नाम क्या है? एसिटिक, एसिटिक एसिड है, एस्कॉर्बिक एसिड है, अमीनो एसिड है, या इनमें से कोई नहीं। तो विटामिन सी को हम क्या कहते हैं? एस्कॉर्बिक एसिड, यानी ऑप्शन बी जो होगा हमारा बिल्कुल सही जवाब होगा। क्लियर है? अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि मानव शरीर में विटामिन ए कहाँ पर भंडारित होता है? मानव का शरीर जो है इसमें विटामिन ए जो संचित होता है वो कहाँ पर संचित होता है? त्वचा में, यकृत में, किडनी में या हृदय में? तो विटामिन ए कहाँ संचित होगा? तो यह संचित होगा है यकृत यानी लीवर में। कहाँ? यकृत यानी लीवर में। आपसे पूछा जाता है कौन से विटामिन जो मनुष्य में महीनों तक संचित रहते हैं, भंडारित रहते हैं, तो विटामिन ए और सी। विटामिन ए और सी ये विटामिन आपको मनुष्य के शरीर में एक एक महीने तक संचित रहते हैं। क्लियर है? चलो अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अगला प्रश्न क्या कहा गया है? अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है? क्या पूछा गया है? जल में। तो जल में घुलनशील विटामिन कौन से हो जाएंगे? जल में घुलनशील विटामिन बी और बी और <clears throat> सी। कौन से हो जाएंगे? बी और सी, यानी ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा। और वसा में घुलनशील विटामिन कौन हो जाएंगे? के ई डी ए, यानी कीड़ा, के ई डी ए, ये किसमें हो जाएंगे? यह वसा में घुलनशील हो जाएंगे। तो यहाँ पे ऑप्शन आपका सी जो होगा एकदम सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अगला प्रश्न क्या कहा गया है कि बेरी बेरी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो बेरी बेरी रोग किस विटामिन की कमी से होगा? तो यहाँ पर ऑप्शन बी सही हो जाएगा, विटामिन बी से बेरी बेरी, बी से बेरी बेरी। क्लियर है? ए से कौन सा रोग हो जाता है? तो रतौंधी। ए की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? तो रतौंधी। सी की कमी से कौन सा हो जाता है? तो स्कर्वी। कौन सा? स्कर्वी रोग, विटामिन सी का। और विटामिन ई की कमी से नपुंसकता रोग। क्लियर है? चलो अगले प्रश्न पे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है गोल्डन राइस, क्या पूछा गया है? गोल्डन राइस में कौन सा विटामिन पाया जाता है? A, D, vitamin B one या विटामिन बी ट्वेल्व। तो गोल्डन राइस में विटामिन ए, कौन सा? विटामिन ए, यहाँ पर ऑप्शन ए जो होगा बिल्कुल सही जवाब होगा। यदि पूछा जाएगा कोबाल्ट धातु, तो कोबाल्ट धातु किसमें पाई जाएगी? बी ट्वेल्व में। क्लियर है? चलो अगले प्रश्न पे चलेंगे। अगला प्रश्न देखो क्या कहा गया है।
अगला प्रश्न है कि विटामिन निम्नलिखित में विटामिन में से कौन इसमें कोबाल्ट धातु पाई जाती है? अभी मैंने बताया किसमें कोबाल्ट धातु पाई जाती है, तो कोबाल्ट धातु पाई जाएगी विटामिन बी ट्वेल्व में, यानी ऑप्शन आपका कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन बी जो होगा एकदम सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अगला प्रश्न क्या है? रक्त का थक्का बनाने में कौन सा विटामिन सहायक होता है? Vitamin A, vitamin K, vitamin E या विटामिन बी ट्वेल्व। तो कौन सा सहायक होता है? तो रक्त का थक्का जमाने के लिए विटामिन के जरूरी होता है, यानी ऑप्शन जो होगा वह बी बिल्कुल सही जवाब होगा। विटामिन के रक्त का थक्का बनाने में सहायक होता है। ये आपसे पूछा जाए कि ब्यूटी विटामिन किसे कहा जाता है, तो उसका आप उत्तर क्या लगाओगे? विटामिन ई। कौन होगा? विटामिन ई, सही है। चलो अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अगला प्रश्न क्या कहा गया है कि प्राकृतिक विटामिन किसे कहा जाता है? प्राकृतिक विटामिन किसे कहा जाता है? ई, डी, सी या बी टू। तो प्राकृतिक विटामिन कहा जाता है विटामिन डी को, यानी ऑप्शन बी आपका सही जवाब होगा। प्राकृतिक विटामिन विटामिन डी को कहा जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अगला प्रश्न क्या है? गंजापन किस विटामिन की कमी से होता है? गंजापन किस विटामिन की कमी से होता है? Vitamin B one, six, B seven या विटामिन डी। तो गंजापन किससे होगा? तो यह हो जाता है विटामिन बी सेवन, यानी बायोटिन। किसकी कमी हो जाती है इसमें? इसका नाम क्या है? बायोटिन। क्या नाम होगा? बायोटिन। यानी बायोटिन के टेबलेट खाने से, बायोटिन के टेबलेट जब, जब गंजापन होता है तो कौन से टेबलेट खाए जाते हैं? बायोटिन। कौन से? बायोटिन। तो यानी ऑप्शन यहाँ पे कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन सी सही हो जाएगा। गंजापन विटामिन बी सेवन की कमी से होने लगता है। क्लियर है? चलो अगले प्रश्न पे चलेंगे। अगला प्रश्न क्या कहा गया है? पिलाग्र रोग, कौन सा पिलाग्र रोग किस विटामिन की कमी से होता है? B, vitamin B, B two, vitamin E या विटामिन बी थ्री। तो कौन सा होगा? तो यहाँ पर ऑप्शन आपका सही हो जाएगा विटामिन बी थ्री, यानी ऑप्शन डी जो होगा बिल्कुल सही जवाब होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है रिकेट्स रोग किस विटामिन की कमी से होता है? Vitamin D, vitamin A, vitamin B twelve या विटामिन सी। तो रिकेट्स रोग होता है विटामिन डी की कमी से, यानी ऑप्शन ए जो होगा बिल्कुल सही जवाब होगा। ए रतौंधी और सी स्कर्वी। क्लियर है? चलो अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। कैसा लगा आज का सेशन कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। थैंक यू, धन्यवाद।